तिरोडी की सरकों पर अंदिनों फिर से मवीशियू का जमावणा नजर आ रहा है जिससे फिर दुरगटना बढ़ने की संभावना नजर आ रही है पिछले बार भी समाच्वार के माध्यम से सच्छित करते हुए खबर लगाई थी मवीशियू के लिए जिसे मवीशियू के मालिक और गाव के लोगों में काफी असर देखने को मिला था लेकिन फिर से कुछ ज्यादा ही मात्रा में मवीशियू का जमघट बना रहता है कुछ आवारा और कुछ पालतू मवीशिय गली वचौक चौराही में आवारा घुमते नजर आ रहे है लेकिन मवीशिय के मालिकों का इस और बिलकुल भी ध्या नहीं है मवेशियों के धमा चौकरी से लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है आए दिन इन मवेशियों के कारण हाथसों के शिकार बन रहे लोग वही कई बार मवेशिय भी भारी वाहनों से टकराने के कारण दुरगटना का शिकार हो रहे है मवेशियों के वज़े से कही ना कही ट्राफिक में बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है कई बार वहन चालकों के द्वारा होर्न बजाने के बावजूद भी मवेशिय सडकों से नहीं हट पाते है और राह गिर्व वहन चालकों को अपने वहन से उतर कर मवेशियों को भगाना पड़ रहा है इन मवेशियों से दिन बदिन हाथ से बढ़ते ही नज़रा रहे है और कई बार मवेशियों के मालिकों को समझाईश भी दे दी गई है लेकिन मवेशी मालिकों पर कोई एसर नहीं हो रहा है विदेधो की आवारा और पालतो ममेशियों की समस्या से निजात पाने के लिए चालानी कारवाई करने का प्रयास किया गया लेकिन कहीना कही जुर्माना कम होने तथा उनके मन में डर नहीं होने की वज़ज़ से मवेशियों मालिक अपने मवेशियों पर ध्यान नहीं दे पा रहे है पूरे गाउं में देखे तो जगर जगर पर मवेशियों मन रहते हैं और इन मवेशियों में पालतो जानवर और दूद देने वाले भी मवेशियों सडकों पर घुम रहे है दिन में तो जैसे तैसे लोग कठिनाई उसे बच जाते है लेकिन रात के समय परिशानिया कुछ ज्यादा ही बढ़ जाती है इसके बावजूद भी मवेशी मालिकों के कानों में जू तक नहीं रेंग रही है दिन बदिन बढ़ते ही नजर आ रही है मवेशी की संख्या ऐसे ही चलता रहा तो कभी भी कोई भी बड़े हाथसे से इंकार नहीं किया जा सकता है जागरिक नागरी कोने स्थानी शासन प्रशासन एवंजन प्रती निद्यों का ध्यान आकरिष्ट कराती हुए कहा कि 12 मवेशी उपर लगाम कसने के लिए मवेशी मालिकों के खिलाफ सकत कारवाई की जाए या इन मवेशी उपको जब्त किया जाए ताकि मवेशी मालिक अपने मवेशी उपको खुला छोड़ने के आदतों से बाज आ सके आपके अपने चैनल ब्येस क्राइम इंडिया निउस की खबर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले